को जरूर्स अफ्फार करिए का आज हम बनाएंगे ग्राउंडनट की चटनी तो इसके लिए हमने ग्राउंडनट लिये हैं जिसे हम रोस्ठ करेंगे अच्छे तरह से देखिए इस तरह से घ्राउंडनट की स्कीन नहीं निकालनी हैं में यह बहुत ही इंपोर्टन होती है अब हम इसे ठंडा होने के बाद खलबता में लेंगे और इसके लिए हम यह यूज कर रहे हैं ग्राइंड करने के लिए उसमें नमक डालेंगे और उसमें ही थोड़ा चार-पाच लसुन की पंखोडिया डालेंगे और फिर लाल मिर्च और इसे हमें अभी खलबता के साथ जीरा भी डाला है हमने इसमें हम अभी इसे बारिक करेंगे देखिए इस तरह से इसमें बारिक करने के वज़े से देखिए यह ओईल भी निकल रहा है ग्राउंड नट का तो यह बहुत ही टेस्टी बनती है यह बनिए हमारी ग्राउंड झाल झाल